हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे। मेरा नाम है Devashish and this is an Ed Sharpener production. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी चीज़ें आपको आपके एमटेक में अगर आपने एडमिशन ले रखी है तो कौन सी चीज़ें पढ़ना आपको स्टार्ट करना है इमीडिएटली, ताकि आप आपके प्लेसमेंट्स की बेसिक्स क्लियर कर पाओ और प्लेसमेंट्स के लिए एक अच्छा किक ऑफ कर पाओ आपकी प्रिपरेशन के लिए। बेसिकली Placement Season जो होता है वो काफ़ी ट्रिकी सीजन हो जाता है क्योंकि अलग-अलग टाइप की कंपनीज आती है और इवन आपको अलग-अलग टाइप के रेज्यूमेज भी बनाने पड़ते हैं। आप सारी कंपनीज के लिए एलिजिबल हो भी सकते हो। आप नॉन कोर कंपनी जिसमें बिजनेस एनालिटिक्स हो गया, सिंपल एनालिटिक्स हो गया, ए I am L companies जो प्योर कोडिंग कंपनीज है, या फिर जो रिसर्च आर एन डी हो गया, ऐसी सारी कंपनीज के लिए आप कोई भी डिपार्टमेंट में हो आप एलिजिबल तो होंगे। लेकिन कौन से स्किल्स, कौन सी चीजें आपको आनी चाहिए ये मैं बता रहा हूं। तो सबसे पहले प्रोबेबिलिटी पे काम करना शुरू करो। अगर आपकी बेसिक प्रोबेबिलिटी खराब है तो जनरल एप्टीट्यूड से जो बेसिक प्रोबेबिलिटी है वो पढ़ो, जेई की प्रोबेबिलिटी पढ़ो, उसके बाद जो आपने GATE के लिए प्रोबेबिलिटी प्रिपेयर की थी वो पढ़ो। उसके बाद स्टैटिस्टिक्स इंपॉर्टेंट है। प्रोबेबिलिटी और statistics are very important for business analytics companies, ठीक है। ये बिजनेस एनालिटिक्स प्रोफाइल काफी सारी कंपनीज आजकल दे रही है और वो नॉन कोर प्लेसमेंट में काफी ज्यादा हिस्सा है बिजनेस एनालिटिक्स कंपनीज का। तो ये दो स्किल्स आपको बिजनेस एनालिटिक्स में काफी काम आएंगे। और बाकी भी जो भी अदर टाइप की कंपनीज है, जो फाइनेंस लेवल है, मैनेजरियल पोजीशंस है, उसमें भी ये चीजें काफी काम आएंगी क्योंकि इनके रिटन टेस्ट्स में और इंटरव्यूज में प्रोबेबिलिटी या फिर स्टैटिस्टिक्स के थोड़े से सवाल आ सकते हैं। पजल्स पे भी आप वर्क कर सकते हो। तो प्रोबेबिलिटी और स्टैटिस्टिक्स हो गया। दूसरी बात, even though you are from let's say mechanical, civil, कोई भी इंटरडिसिप्लिनरी ब्रांच भी हो गई, फिर भी मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं कि एआई और एमएल का कोई एक कोर्स कर लेना किसी एक सेमेस्टर में, एकदम बेनिफिशियल रहेगा। आजकल आप एडवर्टाइज देखते होंगे कि वो डेटा साइंस की एडवर्टाइज, यहाँ पे एडमिशन ले लो, ट्रिपल आईटी में एडमिशन ले लो, फिर ऑनलाइन कोर्स है और डेढ़ डेढ़ लाख फीस है उनकी। I am telling you, if you are from NIT, IIT, in a good premier institute, there is going to be some course on AI और ML, either in your odd semester और इन इवन सेमेस्टर। तो एटलीस्ट एक कोर्स कर लेना। नॉन कोर या फिर कोर में वो अभी के लिए चिंता मत करो, लेकिन कोर कंपनीज में भी आपको ये स्किल्स काफी काम में आते हैं। मेरे काफी सारे दोस्त बोलते हैं कि उनकी कोई भी प्रोफाइल हो, हेल्थ केयर में काम कर रहे हो या फिर सिविल में काम कर रहे हो, जैसे जियो टेक्निकल हो गया या फिर मैकेनिकल में भी काम कर रहे हो, उनका इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो है इंडस्ट्री में वो एमएल का है, मशीन लर्निंग वाला है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाला है। अगर ये स्किल्स आपको आते हैं तो आपको बहुत सारे मौके ओपन हो जाते हैं। Again this is I am telling from my own experience, क्योंकि IIT जैसे जगह पे मैं था तो मेरे को सीखने के लिए बहुत मौके थे और मैंने ऑडिट या नॉन ऑडिट कोर्सेस नहीं किए। तो आइदर ऑडिट लगा लो या फिर नॉन ऑडिट कोर्स लगा लो, एआई और एमएल प्रिपेयर कर लो। इसके अलावा आपके कोर ब्रांच के लिए कोई भी ऐसा सब्जेक्ट हो जिसमें एडवांस लगा हो तो वो लगा लेना, ऑडिट कर लेना चाहे तो, जैसे एडवांस कंट्रोल सिस्टम हो गया है ना, एडवांस मशीन डिजाइन, ऐसा कुछ कोर्स होगा तो वो लगा लेना ऑडिट। वो थोड़ा टफ जाता है लेकिन वो आपके जो रेज्यूमे में आप डालते हो, डालते हो ना, वो सही दिखता है।
और इस तरह आप कंपनीज के प्लेसमेंट्स के प्रिपरेशन के लिए किक ऑफ अच्छे से कर पाओगे। एक खुद को तीन चार महीने दो, प्रोबेबिलिटी स्टैटिस्टिक्स बढ़िया कर लो, क्योंकि ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके मुंह पे आंसर आना चाहिए हमेशा। क्योंकि मेरे, मेरे बार मेरे साथ ऐसा हुआ था कि मैंने फ़ोन वोन पे इंटरव्यू दिए थे, तो फ़ोन पे यार मैं ब्लैंक हो जाता, और क्योंकि मैं जैसे रास्ते पे घूम रहा हूँ, मेरे को फ़ोन आ गया और उन्होंने बोला कि we are calling from this this company, आपने रिटन टेस्ट क्लियर की थी, और I was taken by surprise और उन्होंने मेरे को प्रोबेबिलिटी का सिंपल सा सवाल पूछा और मैं आंसर नहीं कर पाया था। ऐसा नहीं है कि मैंने प्रिपेयर नहीं किया था, लेकिन you are always taken by surprise sometimes, क्योंकि ऐसा होता है कि आप उठते हो, दो घंटे बाद कोई आपको बताता है कि इस इस कंपनी का इंटरव्यू है, तो आपको जाना पड़ता है, भागना पड़ता है। इसलिए प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है, और अगर प्रैक्टिस तभी अच्छे से कर पाओगे जब basics क्लियर है। इसलिए मैं बता रहा हूं कि आज से स्टार्ट करो प्रोबेबिलिटी स्टैटिस्टिक्स, ए I am L का कोई कोर्स। इसके अलावा मैंने लैंग्वेजेस तो बताई रखी है, पाइथन पढ़ लो, कुछ पढ़ लो। इस तरह आपके आर्बर में बहुत सारे जैसे स्किल्स अगर होंगे तो you will be job ready. Job ready होना सबसे इंपॉर्टेंट है ऐसे प्रीमियर इंस्टीट्यूट्स में काम, क्योंकि अपॉर्चुनिटीज काफी मिलेगी। कुछ भी डाउट्स हो तो नीचे मुझे बताना लिख के, मैं उसके जरूर जवाब देने की कोशिश करूंगा। अगर सारों की नहीं होगा तो जरूर कुछ लाइव सेशन वगैरह करके ये सब कर लेंगे। लेकिन मिलेंगे जल्दी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए ज्ञान पीते रहिए।